Disco Raja. Telugu movie समीक्षा। Disco Raja 2020 की भारतीय तेलुगु भाषा की science fiction action film है, जो Vi Anand द्वारा निर्देशित और SRT एंटरटेनमेंट के बैनर तले Ram Talluri द्वारा निर्मित है। इसमें Bobby Simha, Payal Rajput, Nabha Natesh, Tanya Hope, Sunil और Vennela Kishore के साथ Ravi Teja दोहरी भूमिका में हैं। संगीत एस थमन द्वारा रचित है, छायांकन कार्तिक घट्टमनेनी द्वारा और संपादन श्रवण कटिकानेनी द्वारा किया गया है। फिल्म में वैज्ञानिकों के एक समूह द्वारा एक नई वैज्ञानिक खोज का उपयोग डॉन के बेटे को एक विषय के रूप में उपयोग करके एक मारे गए संगीत प्रेमी डॉन को पुनर्जीवित करने के लिए किया जाता है। Disco Raja 24 जनवरी 2020 को रिलीज हुई थी और इसे आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली, जिन्होंने Ravi Teja के प्रदर्शन, एक्शन दृश्यों, साउंड ट्रैक और बैकग्राउंड स्कोर की प्रशंसा की, लेकिन फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बम बन गई। इसके बाद सीक्वल की योजना रद्द कर दी गई। लद्दाख की पर्वत श्रृंखलाओं में बेरहमी से हमला किए गए एक व्यक्ति को मृत अवस्था में छोड़ दिया गया था, जिसे एक अभियान दल ने जमे हुए पाया। उन्हें रिलाइव लैब में ले जाया जाता है, जहां डॉक्टर शिशिर डॉक्टर परिणीति और उनके सहयोगी फाल्गुनी को एक ऐसी तकनीक पेश करते हैं जो मृत लोगों को पुनर्जीवित कर सकती है। प्रयोग के बाद विषय जाग जाता है, लेकिन उसे अपने अतीत की कोई याद नहीं रहती। दिल्ली में विषय की प्रेमिका नाभा एक ऋण अधिकारी को समझाती है कि वासु नामक विषय दिन से रात तक कई व्यवसायों को संभालता है। इस दौरान वह उसके प्यार में पड़ गई। अपने सौतेले भाई कौशिक, जिसने परिवार का पैसा छीन लिया था, की तलाश करते समय वासु ने उसे पाया, लेकिन कभी वापस नहीं लौटा। वह यह भी बताती है कि वासु के परिवार के सदस्य वास्तव में अनाथ हैं, जो एक साथ रहने आए थे। इस बीच वासु परिणीति के कार्ड का उपयोग करके भाग जाता है, लेकिन भारी रोशनी के कारण बेहोश होने के बाद उसे फिर से पकड़ लिया जाता है। परिणीति बताती हैं कि वासु को किसी ने मार डाला था और डॉक्टरों ने उसे पुनर्जीवित कर दिया था, लेकिन वह वासु की यादों को पुनर्जीवित करने पर अड़ी हुई है और उसकी लाश के साथ मिली एक वस्तु को पुनः प्राप्त करती है, जिसे फाल्गुनी को सर्विसिंग के लिए दे देती है। जो लोग उसे याद करते हैं, उनका ध्यान आकर्षित करने की कोशिश में वासु एक मंत्री की पिटाई करता है और उसकी गिरफ्तारी के बाद वीडियो वायरल हो जाता है। बर्मा सेतु नाम का एक वृद्ध गैंगस्टर वासु को जीवित पाकर आश्चर्यचकित हो जाता है और लालू शास्त्री के समूह की मदद से उसे पुलिस स्टेशन से लेने के लिए अपने आदमी भेजता है।
गुंडे वासु उसके भाई और डॉक्टरों को ले जाते हैं। हालांकि फाल्गुनी ने परिणीति द्वारा दिया गया वासु का पैकेज फेंक दिया और वासु ने म्यूजिक प्लेयर और हेडफोन ढूंढने के लिए पैकेज उठाया। संगीत सुनकर वासु की यादें ताज़ा हो जाती हैं और खुद को डिस्को राज बताते हुए गुंडों से लड़ता है। यह जानकारी लालू शास्त्री द्वारा सेतु तक भी पहुंचती है। शिशिर बताते हैं कि राज की वास्तविक उम्र सत्तर साल है क्योंकि वह पैंतीस साल से जमे हुए थे और संभवत वासु नहीं है। राज अपनी पहचान फिर से खोजने के लिए फाल्गुनी को अपने साथ ले जाता है। अस्पताल में घायल शिशिर सेतु को राज के पुनरुद्धार के बारे में बताता है। राज अपने द्वारा स्थापित मद्रास बार का दौरा करता है, जहां एक दोस्त बताता है कि राज एक संगीत प्रेमी गैंगस्टर था, जिसका प्रतिद्वंद्वी गैंगस्टर सेतु के साथ विवाद है, जिसके सहयोग से इनकार करने से गिरोह युद्ध छिड़ गया। दोनों पक्षों ने एक दूसरे के सदस्यों को मार डाला, लेकिन राज सेतु को जीवन भर के लिए गिरफ्तार कराने में सफल रहा। राज को हेलेन नाम की एक मूकबधिर लड़की से भी प्यार हो गया, जिसने शुरू में इनकार कर दिया, लेकिन अंततः उसकी भावनाओं का प्रतिकार किया। जब हेलेन शादी से पहले गर्भवती हो गई तो राज ने उससे शादी की, अपनी मौत का नाटक रचा और एक नया जीवन शुरू करने के लिए अपने गिरोह को पीछे छोड़ दिया। हालांकि सेतु को जेल से मुक्त कर दिया गया और उसने राज के गिरोह के सदस्यों को प्रतिशोधपूर्वक मार डाला। राज और हेलेन पर भी लद्दाख में हमला किया गया था, लेकिन राज खुद मारे जाने से पहले हेलेन को एक ट्रक में भेजने में कामयाब रहे। रहस्योद्घाटन के बाद राज का वासु से सामना होता है और वह खुद को उसका बेटा बताता है। मौके पर पहुंचकर राज और फाल्गुनी पर वासु द्वारा हमला किया जाता है, जो राज से हेलेन की हत्या के बारे में सवाल करता है। राज उसे मारने से इनकार करता है और सेतु के साथ झगड़े में पड़ जाता है। घायल सेतु ने खुलासा किया कि उसने राज को लद्दाख में नहीं मारा था और वह अपनी पत्नी की हत्या का बदला लेने के लिए उसके पीछे आया था। राज उसे मारने से इनकार करता है, जहां उसे सच्चाई का एहसास होता है और वह पुलिस वाले को गोली मार देता है, जिसने न सिर्फ वासु का ब्रेन वॉश किया था, बल्कि वासु के परिवार को मारने के लिए गुंडे भी भेजे थे। अफसर की लाश की फोटो देखकर गुंडे पीछे हट जाते हैं।
राज और फाल्गुनी को पता चलता है कि एंथोनी दास नाम के एक व्यक्ति ने उन्हें मारने का आदेश दिया था और वासु के साथ मिलकर एंथोनी के लोगों को बंदूक की नोक पर पकड़ लिया। इससे पहले कि एंथोनी, जो राज के गिरोह का सदस्य उत्तर कुमार था, ने राज को गोली मार दी। उसने खुलासा किया कि उसने सेतु की पत्नी को मार डाला और उसे राज के गिरोह को मारने के लिए कहा। एंथोनी ने अपनी मौत की भी झूठी कहानी रची और वह उन लोगों में से एक था जिन्होंने लद्दाख में राज को चाकू मारा था। हालांकि राज, वासु और फाल्गुनी मिलकर गुंडों से लड़ते हैं और उन्हें खत्म कर देते हैं। बाद में राज ने एंथोनी को मार डाला और खुद भी चोटों के कारण दम तोड़ दिया। दिल्ली लौटकर वासु कौशिक की मदद से अपने परिवार का कर्ज चुकाता है और नाभा के साथ मेलमिलाप करता है। लैब में राज को डॉक्टरों ने एक बार फिर से जीवित कर दिया है, जबकि सेतु और एंथोनी भी लैब में ठीक हो रहे हैं।